हेलो दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, अब मैं Unacademy पे भी आ चुका हूँ, आप मुझे वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हो। अगर आपके पास ऐप है तो हेमंत कुमार मिश्रा सर्च कर लेना, आपको मेरी प्रोफाइल मिल जाएगी। नहीं ऐप है तो कोई बात नहीं, नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन लिंक दे रखा है, ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, उसके अंदर कोर्स का लिंक होगा, उस कोर्स पे आप क्लिक करो, ठीक है, मेरी क्लास में आप पहुंच जाओगे। वहां पे इनरोल या नोटिफाई मी होगा, तो उस पर क्लिक करोगे तो आपसे एक कोड मांगेगा, तो आप मेरा कोड अप्लाई कर सकते हो S T U D Y one nine, study one nine जो है मेरा कोड है, और आपको सभी क्लास फ्री में देखने के लिए मिलेंगे। जी हाँ, बिल्कुल फ्री में आप देख सकते हो, तो आप एक बार जाके चेक जरूर करना। चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं, अभी नहीं, क्लास के बाद जाना, ठीक है। चलो चलो क्लास
शहद की मक्खी का विष कैसा होता है? दोस्तों ये होता है अम्लीय। जी हाँ दोस्तों, शहद वाली जो मक्खी होती है इसका विष अम्लीय होता है तथा इसमें अत्यधिक अम्लीय पेप्टाइड मेलिटिन उपस्थित होता है। तो शहद की मक्खी का विष कैसा होता है? तो हो जाएगा अम्लीय। नेक्स्ट, नमक का भारी मात्रा में सेवन करने के बावजूद किस पशु को उच्च रक्तचाप नहीं होता, यानी कि हाई ब्लड प्रेशर नहीं होता? तो दोस्तों वो पशु है ऊंट। जहां दोस्तों घरेलू और जंगली दोनों प्रकार के ऊँटों के जो जीनोम है इनके विश्लेषण से यह सिद्ध हुआ है कि नमक के भारी मात्रा में सेवन करने के बावजूद उसे उच्च रक्तचाप और मधुमेह जैसे रोग जो है नहीं होते हैं। तो राइट आंसर होगा ऊंट। नेक्स्ट, मधुमक्खी के पुंधूप यानी ड्रोन होते हैं। दोस्तों होता है जननक्षम भर नर, जननक्षम नर। जहां दोस्तों मधुमक्खियों में ड्रोन या फिर पुंधूम जननक्षम नर होते हैं। दोस्तों मधुमक्खियों का जो संभोग है यह इंसेक्ट्स वर्ल्ड में सबसे नाटकीय यौन आत्महत्या के उदाहरणों में से एक कहा जा सकता है, जिसका अंत ड्रोन की मृत्यु के रूप में होता है। तो राइट आंसर होगा जननक्षम नर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में ऊर्जा मुक्त होती है? तो दोस्तों वो प्रक्रिया है श्वसन, यानी श्वसन की प्रक्रिया में ऊर्जा मुक्त होती है। दोस्तों कोशिकाओं में ऊर्जा उत्पादन के लिए अपचयी अभिक्रियाओं को सम्मिलित रूप से कोशिकीय श्वसन कहते हैं। तो किस प्रक्रिया में ऊर्जा मुक्त होती है? तो राइट आंसर हो जाएगा श्वसन प्रक्रिया में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से मानव शरीर की किस प्रणाली से एल्वियोली संबंधित है? तो दोस्तों ये संबंधित है श्वसन प्रणाली से।
जी हाँ दोस्तों, एल्वियोली इसका जो संबंध है मानव शरीर की श्वसन प्रणाली से, यानी रेस्पिरेटरी सिस्टम से। दोस्तों यह फेफड़े में स्थित होता है और एल्वियोली मानव द्वारा ली गई हवा को रक्त तक पहुंचाता है, यानी ब्लड तक पहुंचाने का काम करता है कौन? एल्वियोली। तो राइट आंसर होगा श्वसन प्रणाली से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टीकाकरण द्वारा निम्नलिखित में से किसको नियंत्रित नहीं किया जा सकता है? तो दोस्तों मधुमेह को टीकाकरण के द्वारा नियंत्रित नहीं किया जा सकता। बाकी जितने भी ऑप्शन हैं, चेचक, पोलियो, काली खांसी, इनका टीका लगता है, लेकिन मधुमेह जो रोग है वो इंसुलिन के ब्लड में अल्प स्रवण के कारण होता है। अगर इंसुलिन का जो है कि ब्लड में अल्प स्रवण होने लगे तो ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे मधुमेह यानी कि डायबिटीज नामक रोग होता है और इसे टीकाकरण के द्वारा नियंत्रित नहीं किया जा सकता। तो राइट आंसर होगा मधुमेह। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्सोबायोलॉजी एक विज्ञान है जिसका संबंध है किससे? दोस्तों एक्सोबायोलॉजी का संबंध बाह्य अंतरिक्ष में जीवन के साथ है। जी हाँ दोस्तों, एक्सोबायोलॉजी दोस्तों ब्रह्मांड में मौजूद विभिन्न ग्रहों, उपग्रहों और चंद्रमा का जो अध्ययन किया जाता है वही एक्सोबायोलॉजी कहलाता है और इसका जो संबंध है वह अंतरिक्ष में जीवन के साथ है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट, पशुओं का पशु महामारी रोग कौन सा होता है या फिर किसके द्वारा होता है? तो दोस्तों ये होता है विषाणुओं यानी कि वायरस के द्वारा। विषाणुओं यानी कि वायरस के द्वारा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। दोस्तों रिंडरपेस्ट रोग, इसी को हम पशुओं का महामारी रोग कहते हैं। दोस्तों यह बीमारी एक प्रकार के विषाणुओं के द्वारा उत्पन्न होती है। दोस्तों यह फटे हुए जैसे खूर वाले पशु, जैसे गाय हो गया, भैंस हो गया, बकरी हो गई, दोस्तों ऐसे पशुओं में यह एक संक्रामक रोग होता है। तो किसके द्वारा फैलता है? तो हो जाएगा वायरस के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दांत और हड्डियां किससे मजबूती और दृढ़ता प्राप्त करते हैं? दोस्तों वो हो जाएगा हमारा कैल्शियम, यानी कैल्शियम से जीवित प्राणियों में हड्डियों, दांतों और शरीर के अन्य हिस्सों में कैल्शियम पाया जाता है और दांतों और हड्डियों की मजबूती और दृढ़ता प्रदान करने में भी कैल्शियम की ही प्रमुख भूमिका होती है। तो राइट आंसर हो जाएगा कैल्शियम का। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन एक संयोजी ऊतक नहीं है? तो दोस्तों वो हो जाएगा हमारा त्वचा। बाकी रक्त, अस्थि और स्नायु ये सभी संयोजी ऊतक है, लेकिन जो त्वचा है इसका बाहरी स्तर यानी एपिडर्मिस एपिथेलियमी ऊतकों का तथा आंतरिक स्तर डर्मिस संयोजकी ऊतकों का बना होता है। तो संयोजी ऊतक नहीं है तो राइट आंसर हो जाएगा त्वचा। नेक्स्ट, बहुकोशिक जीव डैश द्वारा वृद्धि करते हैं। दोस्तों बहुकोशिक जीव कोशिका विभाजन द्वारा वृद्धि करते हैं, कोशिका विभाजन के द्वारा वृद्धि करते हैं। दोस्तों दैहिक कोशिकाओं में प्रायः सूत्री विभाजन होता है, तो बहुकोशिक जीव, तो राइट आंसर हो जाएगा कोशिका विभाजन द्वारा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे जीवन का भौतिक आधार माना जाता है? तो दोस्तों जीवन का भौतिक आधार मानते हैं जीवद्रव्य यानी कि प्रोटोप्लाज्म को। जी हाँ दोस्तों, यह विभिन्न पदार्थों के अनेक अति सूक्ष्म कणों का जलीय विलयन होता है। दोस्तों सूक्ष्मदर्शी से देखने पर यह स्वच्छ, रंगहीन और चिपचिपा सा दिखाई पड़ता है। तो जीवन का भौतिक आधार माना जाता है तो किसको हो जाएगा? जीवद्रव्य यानी कि प्रोटोप्लाज्म को। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति में कौन सा कार्य उचित रूप से संपन्न नहीं होगा? यानी कोशिका में अगर राइबोसोम की उपस्थिति नहीं हो तो कौन सा कार्य उचित रूप से संपन्न नहीं हो सकता? तो वो होगा प्रोटीन संश्लेषण। दोस्तों राइबोसोम एक कला रहित कोशिकांग होता है, इसे प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं। प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है किसको? राइबोसोम को। याद रखिए, राइबोसोम प्रोटीन फैक्ट्री। दोस्तों इसमें प्रोटीन निर्माण का कार्य संपन्न होता है और इसकी अनुपस्थिति में प्रोटीन संश्लेषण का कार्य नहीं हो सकेगा, तो राइट आंसर होगा प्रोटीन संश्लेषण। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक विशेष कार्य करने वाले समान कोशिकाओं के समूह को क्या कहते हैं? तो दोस्तों विशेष कार्य करने वाले समान कोशिकाओं के समूह को हम ऊतक कहते हैं। दोस्तों ऊतकों का जो समूह है मिलकर अंग का निर्माण करते हैं, यानी ऑर्गन का निर्माण करते हैं, और विभिन्न अंग यानी कि विभिन्न ऑर्गन्स मिलकर अंग तंत्र यानी कि ऑर्गन सिस्टम का निर्माण करते हैं। तो विशेष कार्य करने वाले समान कोशिकाओं के समूह को तो हम ऊतक कहते हैं। नेक्स्ट, ग्रेगर मेंडल ने किस पौधे पर संकरण का प्रयोग किया था? तो दोस्तों ग्रेगर मेंडल के द्वारा मटर पर जो है कि प्रयोग किया गया था, यानी कि मटर के पौधे पर संकरण का प्रयोग किया गया था। दोस्तों ग्रेगर मेंडल जिन्होंने अनुवांशिकता की खोज की थी, ग्रेगर मेंडल अनुवांशिकता की खोज के लिए जाने जाते हैं, इन्हें अनुवांशिकी विज्ञान का जनक भी कहा जाता है। अनुवांशिकी विज्ञान का जनक कहते हैं किसे हम? ग्रेगर मेंडल को, और जो कि अनुवांशिकता की खोज किए थे। दोस्तों इन्होंने मटर के पौधे पर संकरण का प्रयोग किया था, जिसके आधार पर प्रभाविता का नियम, पृथक्करण का नियम और स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम प्रतिपादित किया था। तो ग्रेगर मेंडल ने मटर के पौधे पर संकरण का प्रयोग किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम जीवित मुक्त कोशिका की खोज की थी? तो दोस्तों वो था Antonie van Leeuwenhoek. Antonie van Leeuwenhoek को सूक्ष्म जैविकी का जनक भी कहा जाता है और इन्होंने ही सर्वप्रथम मुक्त जीवित कोशिका यानी फ्री लिविंग सेल की खोज की थी। तो राइट आंसर होगा Antonie van Leeuwenhoek. Next question देखते हैं। सेलुलोज भित्ति किसके सेलों में पाई जाती है? दोस्तों ये पाई जाती है पौधों के सेलों में, यानी कि राइट आंसर होगा पौधे। जी हाँ दोस्तों, पेड़ पौधों की कोशिकाओं में कोशिका झिल्ली के अतिरिक्त एक अन्य परत होती है जिसे हम कोशिका भित्ति कहते हैं। और पादप कोशिका जो होती है, पादप कोशिका की जो भित्ति होती है वो सेल्यूलोज की बनी होती है। तो सेल्यूलोज भित्ति किसके सेलों में पाई जाती है? तो वो हो जाएगा पौधों में। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वपरागण का परिणाम क्या होगा? तो दोस्तों ये होता है अंतः प्रजनन। यदि किसी पुष्प में परागण उसी के पराग द्वारा हो तो उसे स्वपरागण कहते हैं। और दोस्तों स्वपरागण का जो परिणाम है अंतः प्रजनन होता है, तो राइट आंसर होगा अंतः प्रजनन। नेक्स्ट क्वेश्चन, मादा युग्मक को क्या कहते हैं? दोस्तों मादा युग्मक अंडाणु कहलाता है। जी हाँ दोस्तों, लैंगिक जनन में दो विशेष प्रकार की युग्मक कोशिकाएं भाग लेती हैं। वृषणों में नर युग्मक कोशिकाओं को शुक्राणु यानी स्पर्म तथा अंडाशयों में बनने वाली मादा युग्मक कोशिकाओं को अंडाणु या फिर डिंबाणु कहते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा अंडाणु। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नारियल का पानी है क्या? तो दोस्तों नारियल का जो पानी होता है वो विकृत तरल एंडोस्पर्म है, विकृत तरल एंडोस्पर्म। तो नारियल का पानी हो जाएगा ऑप्शन डी। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही।